Welcome to my YouTube channel. मेरा नाम अतुल शर्मा, सबका स्वागत करता हूँ। तो ये टॉपिक काफ़ी लोगों ने मुझसे पूछा था बार बार कि भैया मेरा प्री तो हो जाता है लेकिन मेरा Mains नहीं हो पाता, पता नहीं क्या प्रॉब्लम हो रही है। मतलब सारे Pre Clear हो रहे हैं या प्री हो रहे हैं लेकिन Mains हो ही नहीं पा रहा है, क्या इशू आ रहा है, ठीक है। तो देखो, इसके लिए मैंने कुछ सवाल बनाए हैं जो आपको अपने आप से पूछने हैं और कुछ चीज़ें हैं जो मैं बताऊंगा आपको देखनी है जो कि इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले मैंने दो हिस्सों में बांट दिया, जैसे अगर मैं ibps po Mains की बात करूँ, ibps po की बात करूँ, सबसे ज़्यादा वैकेंसी इसमें ही थी लगभग, तो अगर इसकी बात करूँ, इसमें कुछ बच्चे ऐसे होंगे जिन्होंने Pre Clear किया होगा और जिनके 50 से 60 के बीच में मार्क्स होंगे, और कुछ ऐसे होंगे, प्री की बात कर रहा हूँ मैं ये, और कुछ ऐसे होंगे जो 60 से ऊपर होंगे, ठीक है। बहुत ही, आ, रिसर्च करके, फैक्ट करके मैं चीज़ें लेकर आया हूँ कि क्या प्रॉब्लम होती है। देखो, जो ये लोग होते हैं जिनके 50-60 के बीच में आते हैं मार्क्स, इनके मार्क्स बुरे नहीं हैं, ये कट ऑफ पार कर रहे हैं, बट इनकी प्रैक्टिस बहुत कम है भाई, ठीक है। इनकी प्रैक्टिस भी कम है, साथ साथ इनकी स्पीड भी कम है। तो इन लोगों का Mains में क्लियर ना हो पाना, तो सबसे पहले इनकी बेसिक की कमी है, है ना। मोस्टली लोग ये वाले नहीं क्लियर कर पाते होंगे Mains, तो इनका सबसे बड़ा मुश्किल पार्ट क्या होता है कि भाई आपकी प्रैक्टिस में ही कमी है, आपको लगता है आपका Pre Clear हो गया बट वो ना के बराबर ही हुआ है, है ना, वो जस्ट एज पर होता है। और उसमें क्या होता है कि आपको लगता है कि क्लियर हो गया बट आपकी प्रैक्टिस नहीं है। अगर आपकी प्रैक्टिस होती 60 65 70 नंबर आ सकते थे आपके, बट वहाँ पे आपके देखो नंबर कितने आ रहे हैं, 52 53। तो इसका मतलब क्या है कि आपकी प्रैक्टिस की कमी है। तो आपको अपनी प्रैक्टिस पे ध्यान देनी चाहिए, ना कि ये सोचकर कि प्री हो रहा है Mains नहीं हो रहा। भाई सबसे पहले आप प्री के बेसिक्स इतने स्ट्रांग कर लो कि 70 नंबर एटलीस्ट ऐसे एग्जाम में लेकर आ सको आप, तब आपको लगेगा कि हाँ मैं प्री, मेरा प्री स्ट्रांग हो गया है। यहाँ पर तो आपका प्री स्ट्रांग नहीं है, Mains कहाँ से स्ट्रांग हो जाएगा, ठीक है। ये चीज़ हो गई। ये अभी मैं बेसिक बेसिक बात कर रहा हूँ, मेन क्या करना है वो बाद में बताता हूँ आपको, रुको ज़रा। अब जैसे एक कुछ होते हैं ये प्लस सिक्सटी वाले, इसमें दो क्राइटेरिया होता है, ठीक है। एक जो लोग होते हैं वो लोग कौन से होते हैं जो सिर्फ और सिर्फ एक सब्जेक्ट में रह जाते हैं। मोस्टली यही लोग मिलेंगे आपको जो Mains में सिर्फ और सिर्फ एक सब्जेक्ट में रह जाते हैं, सिर्फ ओनली वन सब्जेक्ट। या तो मैथ्स में रह जाएंगे, या वो जीके में रह जाएंगे, या वो इंग्लिश में रह जाएंगे। अगर आपको पता लग गया कि Mains में आपका एक सब्जेक्ट वीक आ रहा है, तो सिर्फ और सिर्फ उस सब्जेक्ट पे काम करो ना मेरे भाई, उस सब्जेक्ट पे काम करो और किस सब्जेक्ट पे काम मत करो, क्योंकि उस पर बहुत एक्स्ट्रा काम करो ना आप, तभी तो काम चलेगा। कि आप उसको छोड़ देते हो कि सबके बराबर पढ़ूंगा, देखो सब आपके पास हो गए थे, अकेला वो पास नहीं हुआ, तो जितना टाइम सबको देना है उससे एक्स्ट्रा टाइम उसको देना है भाई, पहली बात तो ये, ठीक है। और कुछ लोग होते हैं जिनका कट ऑफ ओवरऑल पार नहीं हो पाता, ठीक है। तो जिनका ओवरऑल पार नहीं हो पाता और जिनका ये वाला हिस्सा है, इनमें कोई डिफरेंस नहीं है। देखो करना क्या है आप लोगों ने, तीन लोग बन गए अब, एक ये वाले 50-60 वाले, एक Mains वाले, एक और ओवरऑल वाले, तीनों की अलग अलग बात करता हूँ। सबसे पहले जिनके 50-60 के मार्क्स बीच में है, है ना। अब इनको क्या करना है मेरे भाई, आपको सबसे पहले प्री का बेसिक स्ट्रॉन्ग करना है बहुत ज़्यादा, ठीक है। अब बुक क्या फॉलो करता हूँ मैं, तो अड्डा की एस्कॉन्ट फॉलो करता हूँ, इसकी मैं रीजनिंग फॉलो करता हूँ, तो आप ये ले सकते हो, ठीक है। कोई भी टीचर से क्लास लगाओ, उसको पढ़ो अच्छे से, उसकी प्रैक्टिस करो और दबा के प्रैक्टिस करो और प्री का बेसिक बहुत स्ट्रांग कर लो। इतने नंबर से काम नहीं चलता है। आपको लगता है कि ये नंबर आ रहे हैं पास हो गया, नहीं, ये आपकी दशा को दर्दा, मतलब दर्शा रहे हैं कि नंबर तो कम है ही आपके भाई, आपकी तैयारी नहीं है, इतने कम नंबर में मान लेते हैं कि क्लियर हो गया, बट नहीं है, वो लेवल नहीं बना है अभी, ठीक है। सेकंड चीज़ ये, जब आपका ये हो जाए तो आपने मेंस को करना है टॉपिक वाइज, जैसे आपने प्री बेसिक करा है टॉपिक वाइज, ऐसी मेंस को आपने टॉपिक वाइज प्रैक्टिस करना है, ठीक है। इसके लिए मैं कहता हूँ कि आप अड्डा की हाई लेवल बुक ले लो डीआई की, और अड्डा की हाई लेवल रीजनिंग ले लो, अड्डा की हाई लेवल रीजनिंग लो, ये दोनों बुक ले लो, अड्डा की डीआई की हाई लेवल, अड्डा की, इन दोनों किताबों को खत्म करो, इन दोनों किताबों को खत्म करो, फिर देखो आप इंप्रूवमेंट अपने आप में, है ना। और आपने अभी मॉक की तरफ नहीं जाना है, आपने सिर्फ और सिर्फ प्रैक्टिस करनी है, ये चीज़ है, ठीक है। अब सेकंड, जो लोग एक टॉपिक में रह जा, एक सब्जेक्ट में रह रहे हैं, ओनली वन सब्जेक्ट वाले, एक सब्जेक्ट, उनके लिए क्या करना है, देखो उनको, उनको एक चीज़ समझनी है कि एक तो ये कि जो सब्जेक्ट रह रहा है आपका, उसको प्रेफरेंस देनी है, उसको प्रेफरेंस देनी है, उस पर ज़्यादा टाइम लगाना है एज कंपेयर टू बाकी सब सब्जेक्ट, ठीक है। अगर बाकी सब्जेक्ट पे आप एक घंटा लगा रहे हो तो उस पर लगाना आपने दो या ढाई घंटे, इस चीज़ को समझना है, ठीक है। और अब इन्होंने क्या करना है, अब जो ये तो होगी इनकी स्पेशल स्ट्रेटजी, अब जो एक सब्जेक्ट में रहे हैं चाहे ओवरऑल रह रहे हैं, लेकिन उनकी मेंस की तैयारी हो चुकी है, उनको सिलेबस सारा आता है, तो उनको क्या करना है, उनको कुछ नहीं करना है। उनके जो मॉक टेस्ट थे पिछले साल वाले मेंस वाले, सारे जो मेंस के मॉक टेस्ट थे, इनको आपने सबमिट करके सॉल्व करना है, सारे सॉल्व करना है सबमिट करके, ठीक है। आपने ये काम करना बस, कुछ नया करना नहीं है हमने, हमने प्रैक्टिस इतनी ज़्यादा करनी है कि हमारा काम हो जाए। अब प्रैक्टिस का सोर्स ही बता रहा हूँ मैं आपको तो, ठीक है। करना क्या है आपने, जिनका बिल्कुल नहीं हो रहा है, बेसिक नहीं हो रहा है, उनको पहले बेसिक प्रैक्टिस करना है, उसके बाद उनको वो दो बुक सॉल्व करनी है, ठीक है। जिनका बेसिक हो चुका है उनको मेनली क्या करना है, जो प्रीवियस ईयर मॉक टेस्ट होंगे मेंस वाले, जो आपके छूट गए होंगे, आपने प्रैक्टिस नहीं किए होंगे, जो एक प्लेटफॉर्म के, दो प्लेटफॉर्म के, तीन कंप्लीट मॉक टेस्ट जो है, उनको सबमिट करो, उनको सॉल्व करो, ठीक है। तो ये चीज़ें सॉल्व करो बस, इसके अलावा कुछ मत करो। आप देखो आपके अंदर इंप्रूवमेंट आएगा, मैं गारंटी के साथ देता हूँ आपको, और अगली बार आपका मेंस पक्का होगा, ठीक है। और जिन लोगों ने मान लो अगर मैंने पहले से तैयारी करा, मैंने बुक सॉल्व नहीं करी, तो आप भी बुक सॉल्व कर सकते हो, उसमें अच्छे क्वेश्चन होते हैं काफ़ी, ठीक है भाई। तो ये थी चीज़ें बताने के लिए, आई होप आपको कुछ समझ आया, उससे कुछ सीखने को मिला हो। थैंक यू सो मच, जल्दी मिलेंगे अगले वीडियो के लिए, बाय, ऑल द बेस्ट, तैयारी करते रहें, बाय।